देखिए, नवरात्रि संख्यावाचक और भाववाचक। नवगति नवलय ताल छंद नव नवल कंठ नव जलद मंद नव नव नभ के नव विहग बिंदु सो नव पर नव स्वर दे। नौ देवियां परिकल्पना की गई है हमारे यहाँ। वो सब अनंत देवियां हैं, लेकिन नौ मूलतः मूल देवियां हैं। और दो नवरात्रियां हैं प्रकट रूप से, एक वासंतिक नवरात्रि, एक शारदीय नवरात्रि। दोनों जो है ऋतुओं की संधि वेला है, जो संक्रमण काल कहलाती है। नाना प्रकार के विकार, रोग, व्याधि ऐसे काल में पनप उठते हैं, जैसा कि चैत्र की ये जो नवरात्रि है, यह जो चैत्र की नवरात्रि यह काल गणना की प्रथम इकाई है। आज के ही दिन ब्रह्मा जी ने इस सृष्टि का विन्यास किया था और काल को को जन्म दिया था। सूरज, चांद, सितारे, नवग्रह, नक्षत्र, इनकी रचना करके काल की गणना का प्रारंभ आज के ही दिन किया था। सतयुग का प्रारंभ भी आज के ही दिन हुआ था। यह मूल जो प्रकृति है, उसकी जो अंश रूप में, दुर्गा के रूप में स्वयं साक्षात भगवती की अधिष्ठात्र देवी जो ब्रह्मांड की नायिका है, अखिल ब्रह्मांड की नायिका है और चराचर जगत कालों की काल की प्रथम प्रथम इकाई है पराम्बा दुर्गा, आ, उसका यजन और पूजन का पर्व है। ब्रह्मा जी ने आज के दिन सृष्टि का की रचना की, जिसके कारण से हम यह शारदी, ये वासंतिक नवरात्रि को वर्ष का प्रारंभ भी मानते हैं। सनातन धर्मावलंबी जो है, मतावलंबी है, उसको नूतन वर्ष के रूप में जानते हैं। कलयुग को बीते हुए, कलयुग की जो आयु है, जो कालखंड है, चार लाख बत्तीस हज़ार, तो ये जो अभी पाँच हज़ार एक सौ चौबीस वर्ष बीते हैं कलयुग को, और ये एक सौ पच्चीस वर्ष की के में हम लोग प्रवेश करने जा रहे हैं चैत्र की नवरात्रि। इसके प्राप्त होने पर करना क्या चाहिए? तो कहते हैं जो काल के अधिष्ठात्र है, जिन्होंने काल को जन्म प्रकट किया, आ, उसकी हम पूजा करते हैं, यानी ब्रह्मा जी की पूजा करते हैं आज के दिन, वर्ष के दिन, आज के दिन जब चैत्र नवरात्रि प्रारंभ होती है, उसमें हम ब्रह्मा जी की पूजा करते हैं। अपने घरों पर ध्वज का रोपण करते हैं, यानी झंडा फहराते हैं, दरवाजे पर तिल के तेल का दीपक रखते हैं और घरों पर बंदरवार लगाते हैं और पंचांग श्रवण करते हैं। पंचांग श्रवण का मतलब जो हमारे यहाँ सनातनी पंचांग हैं उनको हम श्रवण करते हैं। और हम करते क्या हैं, धार्मिक कृत्य क्या करते हैं, कैसे इसको सेलिब्रेट करते हैं, इसको जागृत कैसे करते हैं, इस पर्व को, इस तिथि को प्राप्त करके, कहें उपवास के द्वारा, शक्ति संचय और शक्ति संवर्धन का पर्व के रूप में। यानी जब हम नए वर्ष में प्रारंभ करने जा रहे हैं तो जो शक्ति की अधिष्ठात्र देवी है परा अम्बा दुर्गा, जगत जननी जगत धात्री, स्थित संहार कारणी पालनी जगत तारणी, जो परा अम्बा है, उसकी उपासना के साथ हम यह वर्ष प्रारंभ करते हैं। वैसे तो नौ दुर्गा नौ दिनों तक जो वर्ष प्रारंभ होता है तो हम नौ दिनों तक उपासना करते हैं। नौ दिनों तक अगर हम शक्ति संवर्धन कर लें सात्विक आहार विहार और व्यवहार के द्वारा, तो हम वर्ष पर्यंत के लिए रिचार्ज हो जाते हैं। यानी शक्ति संवर्धन का पर्व है ये, शक्ति संचय का पर्व है ये। उसके लिए हम लोग करते क्या हैं, कलश स्थापन करते हैं। और दोनों नवरात्रियों में, चाहे वो वासंतिक हो चाहे वो शारदीय हो, हम भगवती की उपासना करते हैं। लेकिन चैत्र की जो नवरात्रि है इसमें उस भगवती, जैसे कि हम शारदीय नवरात्र में प्रथमं शैलपुत्री च द्वितीयं ब्रह्मचारिणी तृतीयं चंद्रघंटेशी कुष्मांडे चतुर्थकम, इस तरह से नौ दुर्गा के रूपों का आयोजन करते हैं। लेकिन चैत्र की जो नवरात्रि है केवल भाव बदल जाते हैं, दृष्टि बदल जाती है, भगवती वही है। हम गौरी के रूप में उनको आयोजन करते हैं। यानी कि नौ गौरियों के आयोजन पूजन का, काशी में अगर काशी को मूल रख करके हम बात करें तो काशी में नौ गौरियों के स्थान बने हुए हैं। प्रत्येक दिन उनके दर्शन और पूजन का फल है। तो गौरी पूजन का पर्व होता है चैत्र नवरात्रि। इसमें हम लोग भगवती के का यजन और पूजन करते हैं। प्रातःकाल नित्य क्रिया से निवृत्त होकर के कलश स्थापन करते हैं, कलश में जल भरते हैं, क्योंकि जल ही जीवन है। हम जल को संग्रहित करते हैं कलश में, आम्र का पल्लव रख करके, उसके ऊपर नारियल रख करके, चूनर लगा करके, मिट्टी बो करके, मिट्टी में जौ बो करके उस पर कलश को रख देते हैं माँ गौरी के नाम से। और उनका प्रत्येक दिन विशिष्ट यजन और पूजन क्रम से करते रहते हैं। महागौ गौरी आपका आह्वान है, हे महागौरी आपको बारंबार नमन है। गंधाक्षत पुष्प से यथा लब्धोपचार, जो भी आपके पास उपचार उपलब्ध हों, जैसे स्नान, वस्त्र, उपवस्त्र, जनेऊ, चंदन, पुष्प, धूप, दीप, कुछ भोग लगा दिया और भगवती का यजन किया, पूजन किया। और खास तौर से अगर हम बात करें तो भगवती को प्रिय क्या है, तो कहते हैं कि बिल्लुपत्र, देवी भागवत में वर्णन आया है कि प्रत्येक दिन नौ दिन बिल्लपत्र में कुमकुम, यानी जो लाल कुमकुम होता है, जो चंदन होता है, उसको लपेट करके, गीला करके, उस कुमकुम को लगा करके उस बिल्लपत्र को अगर महागौरी के ऊपर चढ़ाया जाए, उस कलश की जो स्थापित कलश के ऊपर चढ़ाया जाए, अगर आपने स्थापित कलश नहीं किया है तो मंदिर में माँ दुर्गा के ऊपर चढ़ाया जाए तो निश्चित रूप से भगवती प्रसन्न होती है। नारिकेल, नारियल के बने हुए मिष्ठान्न भगवती को बहुत प्रिय है। नारियल की बलि भी भगवती को बहुत प्रिय है। और जैसा कि हम जानते हैं भगवती कन्या पूजन हाँ, का भी विधान है। प्रत्येक दिन हम एक एक कन्याओं का पूजन कर सकते हैं, अथवा हम नवमी में अष्टमी में कन्याओं का ये पूजन कर सकते हैं। कन्याओं के पूजन में विशेष रूप से ध्यान देने वाली बात यह है कि एक वर्ष से नीचे की कन्या नहीं होनी चाहिए, क्योंकि एक वर्ष के नीचे की कन्या को बोध नहीं होता है उसको, इसलिए एक वर्ष के ऊपर और बारह वर्ष के भीतर की जो कन्या है, ब्राह्मण, क्षत्रिय, शूद्रा, वैश्या, किसी भी कोई जात नहीं है, सभी जाति वर्ग के कन्याओं का हम चयन कर सकते हैं। उनको पैर धुलना चाहिए, उनको महावर लगाना चाहिए, उनको कुमकुम लगाना चाहिए, उनको अक्षत लगाना चाहिए, पुष्प की माला पहनानी चाहिए और उनको कुछ भोजन करा करके दान देना करनी, दक्षिणा देनी चाहिए। जी।
कलश स्थापना की बात जो कर रहे हैं, क्या, क्या समय होगा कल के दिन कलश स्थापना?
देखिए, कलश स्थापन के बारे में धर्मशास्त्रों में उदयातिथि की परिकल्पना की गई है। उदयातिथि को जिस तिथि में प्रतिपदा लगे, प्रातःकाल प्रतिपदा, और धर्मशास्त्रों में स्पष्ट रूप से कहा गया है इसके बारे में, प्रातरावाहेत देवी प्रातरेव विसर्जयेत। प्रातःकाल देवी का आवाहन करना चाहिए और प्रातःकाल ही देवी का विसर्जन। एक मोटा मोटी सिद्धांत जो शास्त्र का है, बाकी फंसने और फंसाने और मुहूर्त की बात तो अनंत है। आप कभी भी मुहूर्त देख करके स्थिर लग्न में और ग्रहों का अभिजित मुहूर्त इत्यादि, लेकिन देवी भागवत ने स्पष्ट रूप से उद्घोष कर दिया कि भगवती का आवाहन प्रातःकाल, यानी ब्रह्म मुहूर्त से लेकर के दोपहर के पहले तक का समय भगवत कलश स्थापन के लिए दिव्य है और अद्भुत है।
नौ दिन पूरा नवरात्रि इस बार रहेगा।
जी बिल्कुल, भगवती की कृपा से यह शुभ संकेत है कि नौ दिनों तक पूरी पूरी की पूरी नवरात्रि प्राप्त हो रही है। और एक बहुत अच्छी बात यह है कि भगवती का आगमन, वैसे तो भगवती की का, का जो वाहन है वह सिंह है, लेकिन प्रत्येक वर्ष दोनों नवरात्रियों में भगवती का आगमन और गमन विशेष वाहन पर होता है। तो इस बार जो भगवती का वाहन आने का है वो नाव है, नाव पर आ रही है भगवती पराम्बा जगदम्बा, और जो जाने का जो वाहन है वो गज है। तो ये दोनों ही जलदा है, शुभकरी है, फलकरी है, दिव्यकरी है। इसलिए यह बहुत अनुकूल है देश, राष्ट्र और समाज के लिए कि यह आगमन और गमन जो भगवती का है वह शुभ संकेत को लेकर आ रहा है। निश्चित रूप से इस संकेत के माध्यम से ये कहा जाएगा कि समाज में सुख, समृद्धि, शांति, आरोग्यता और प्रसन्नता बनी रहेगी।
मैं डॉक्टर शालिनी कृष्णा खरे वाराणसी वाराणसी से ज्योतिषाचार्य हूँ।
कल से नवरात्र की शुरुआत हो रही है, कौन से दर्शन का विधान है और क्या कौन सी माता का दर्शन कल है और क्या विधान है?
कल का दर्शन जो है वो शैलपुत्री माता का है और शैलपुत्री माता का जो स्वरूप है वो वृषभ पर आरूढ़ है शैलपुत्री माता, और उनकी पूजा, उनका पूजा करने से, शैलपुत्री माता की पूजा करने से, विधि विधान से अगर हम उनकी पूजा करते हैं तो मनोरथ जो भी हमारा है वो उसको पूर्ण करती हैं देवी। खास तौर पे शैलपुत्री माता जो है वो अगर आ, किसी का विवाह नहीं हो रहा है या कोई संतान प्राप्ति चाहता है तो उनके लिए बहुत मददगार साबित होती हैं शैलपुत्री माता। उनको श्वेत कलर की चीज़ें पसंद है, श्वेत कलर का पुष्प, श्वेत कलर का उनका वस्त्र उनको चढ़ाया जाए, उनको दान पुण्य किया जाए। एक बहुत ही आसान सा मंत्र है, फिर फिर से बोलना होगा, ये कट जाएगा, ठीक है।
चलिए।
तो एक बहुत ही आसान सा मंत्र है शैलपुत्री देवी का, ओम श्री नमो शैलपुत्री देव्यै नमो नमः। तो अगर ये इस बहुत साधारण से मंत्र का हम जप करते हैं देवी का, तो भी देवी हमारे सभी मनोरथों को पूर्ण करती हैं। बात हमारी भक्ति की होती है, हमारे मन में कैसा भक्ति भाव है, हमारे भक्ति भाव से ही माता प्रसन्न होती हैं। प्रथम शैलपुत्री देवी बहुत ही मन से निर्मल है, इसलिए सच्चे मन से मांगी गई सभी मुरादों को वो पूरी करती हैं।
कुष्मांडा देवी के दर्शन का क्या महत्व है?
ये तो चौथे नंबर पे है।
आप बताते रहिए ना इनका ये छोटा छोटा नौ देवी।
अच्छा अच्छा ठीक। आ, दूसरे दूसरी दो देवी हैं हमारी, वो ब्रह्मचारिणी माता हैं। ब्रह्मचारिणी माता जो हैं वो एक हाथ में कमंडल और एक हाथ में माला ली हुई हैं। ऐसा माना जाता है या कहा जाता है कि जब पार्वती जी शिव जी को पाने के लिए तपस्या कर रही थी तो वो इतनी घोर तपस्या में लीन हो गई थी, एक तपश्चरणी जैसी उनकी रूपरेखा हो गई थी। तो आ, उनका स्वरूप जो है वो एक तप, तपस्वी जैसी स्त्री का होता है वैसा हो गया था, तो मलिन सा। तो वो भी साड़ी पहने हुए हैं, श्वेत कलर की साड़ी है उनकी, वो हाथ में माला और कमंडल लिए हुए, तपस्वी जैसी वेशभूषा में है। ऐसी ब्रह्मचारिणी माता का भी पूजन करने से हमें मनोवांछित फल की प्राप्ति होती है। इनके लिए भी हम बहुत साधारण सा मंत्र यूज कर सकते हैं, जिसको बीज मंत्र भी कहते हैं, ओम श्री ब्रह्मचारिणी देव्यै नमो नमः। इसी मंत्र को हम अगर एक माला भी श्रद्धापूर्वक जपते हैं तो ब्रह्मचारिणी माता प्रसन्न होकर इच्छित वर की प्राप्ति देती हैं, ऐसी हमारी मान्यता है।
तीसरी
तीसरी देवी है हमारी चंद्रघंटा। चंद्रघंटा का स्वरूप जो है वो माँ दुर्गा पे उनकी सवारी है और माँ दुर्गा का पूरा श्रृंगार किया हुआ उनका स्वरूप है। उनका चंद्रघंटा नाम इसलिए है क्योंकि उनके मुकुट के पास घंटे के आकार का चंद्रमा है, इसलिए उनको हम चंद्रघंटा देवी कहते हैं। चंद्रघंटा देवी जो है वो सभी देवियां वैसे तो मनोरथों को पूर्ण करती हैं, लेकिन चंद्रघंटा देवी जो है वो यदि किसी को साहस की ज़रूरत है, यदि किसी को आ, कोई कमज़ोर अपने को महसूस कर रहा है या शत्रु उसका परेशान कर रहा है, उन उसके अंदर बल नहीं है, तो वो बल प्रदान करने वाली देवी हैं चंद्रघंटा। तो उनकी आराधना करने से ओम श्री चंद्रघंटा देव्यै नमो नमः सबसे आसान मंत्र, बीज मंत्र है। इसकी एक माला करने से देवी प्रसन्न होती हैं और वांछित वर की प्राप्ति देती हैं। चौथे नंबर पे हम आते हैं माता कुष्मांडा।
माता कुष्मांडा का स्वरूप भी दुर्गा जी का है, इनको दुर्गा भी कहते हैं कुष्मांडा माता को। ये भी शेर की सवारी है, इनका दुर्गा जैसा स्वरूप है। माता कुष्मांडा की भी पूजा करने से मनोवांछित फल की प्राप्ति, शत्रु से जो जिनको समस्या है, शत्रु जिनके परेशान कर रहे हैं या कोर्ट कचहरी में जिनको दिक्कत आ रही है, उनके लिए कुष्मांडा देवी की पूजा करना बहुत लाभकारी होता है। इनका भी मंत्र ओम श्री कुष्मांडा देव्यै नमो नमः, इस मंत्र की एक माला जप कर उनको लाल वस्त्र, लाल पुष्प, सिंदूर, श्रृंगार का सामान अर्पित करने से लाभ की प्राप्ति होती है।
पांचवी।
पांचवी माता है स्कंद माता। स्कंद माता जो है वो अपने बालक को, स्कंद जी को वो अपने गोद में बैठाए हुए हैं। जैसे माता जी के दो पुत्र थे, स्कंद जिनको बोलते हैं और एक जो थे वो गणेश जी। तो स्कंद पुत्र को वो अपने गोद में बैठाए हुए, ऐसा उनका स्वरूप है। ऐसा कहा जाता है कि जिन स्त्रियों को संतान होने में समस्या आ रही है वो भी स्कंद माता के पूजन से, या जो बालक पढ़ाई में जिनका कम मन लगता है, पढ़ाई में नंबर नहीं आता है, वो स्कंद माता की आराधना पूजा व्रत करने से उनको लाभ होता है और इच्छित वर की प्राप्ति तो देती ही हैं। ओम नमो स्कंद देव्यै नमो नमः, इस मंत्र की का जप करने से स्कंद माता प्रसन्न होती है। ये बीज मंत्र है, बहुत आसान है, इसको कोई भी व्यक्ति जप सकता है। पांचवी छठी माता जो होती हैं वो कात्यायनी होती हैं। कात्यायनी माता का स्वरूप भी दुर्गे पे सवार दुर्गा जी जैसा ही स्वरूप होता है। कात्यायनी माता, विशेषकर कात्यायनी मंत्र जो है वो कुंवारी कन्याएं जिनका विवाह नहीं हो रहा है या जो मांगलिक दोष से युक्त हैं, वो कात्यायनी माता की पूजा करने से उनको भी इच्छित वर की प्राप्ति होती है। ओम कात्यायनी महादेव्यै नमो नमः, इस मंत्र को जप करने से उनकी मनो की इच्छा पूरी होगी, ऐसी मान्यता है। सातवीं जो होती हैं माता वो कालरात्रि होती हैं। कालरात्रि का स्वरूप काली जी का है, जैसा नाम से ही हम समझ सकते हैं कि कालरात्रि माता जो है वो काले रंग का वर्ण है, जीभ उनकी बाहर है, बाल बिखरे हुए हैं और गर्दभ <clears throat> की सवारी है उनकी। गर्दभ मतलब गधे की सवारी है उनकी। तो हमारे धर्म में देखिए सभी जानवरों को पूरा सम्मान है, जिसको गधे को हे दृष्टि से देखा जाता है वो भी हमारी एक माता की सवारी है। उनको भी आप गुड़हल का पुष्प चढ़ाएं, कपूर से आरती करें उनकी। ओम श्री कालरात्रि देव्यै नमो नमः, इस मंत्र के जप से उनको भक्तिपूर्वक पूजा करने से वो प्रसन्न होती हैं, आपके सभी शत्रुओं का नाश करती हैं माता कालरात्रि। आठवीं माता है अष्टम महागौरी। महागौरी माता जो है वो भी वृषभ पर आरूढ़ है, वो गौरे गोरे रंग की माता है। ऐसी मान्यता है कि जब आ, काली जी ने अपना रूप लिया था और वो शांत नहीं हो रही थी किसी देव देवी देवताओं के मन मानने से और राक्षसों का वध की जा रही थी। <clears throat> तब शंकर जी ने उनके ऊपर गंगा जल से डाल करके स्नान कराया था, जिससे उनका पूरा शरीर गौर वर्ण का हो गया था। तो वो वृषभ पर आरूढ़ हैं, वही महागौरी हैं और वो तब बहुत शांत हो गई थी, निर्मल एकदम हो गई थी। तो ऐसी माता महागौरी की भी पूजा करने से हमारे मन को अथाह शांति मिलती है। जो भी व्यक्ति अवसाद में है, जैसा कि आजकल ज़्यादातर देखा जाता है, व्यक्ति डिप्रेशन में है, अवसाद में है, तो उसको इसमें महागौरी की पूजा करने से बहुत लाभ होता है। ओम ओम महागौरी देव्यै नमो नमः, इस मंत्र के जप से भी, ये बहुत साधारण मंत्र है, इससे भी माता जी प्रसन्न होती हैं और व्यक्ति को लाभ प्राप्त होता है। नवी जो माता हैं वो सिद्धिदात्री हैं। सिद्धिदात्री का स्वरूप भी शेर पर सवार माँ दुर्गा जैसा ही है। जैसा नाम से स्पष्ट होता है सिद्धिदात्री, तो ये सभी प्रकार की सिद्धियों को देने वाली देवी हैं और जो भी मन से इनकी पूजा करता है, आराधना करता है, वो उसको ज़रूर वांछित फल देती हैं। ओम सिद्धिदात्री देव्यै नमो नमः, इस मंत्र के जप से माँ दुर्गा प्रसन्न होती हैं। इस प्रकार से नवो देवियों का वर्णन है। और नवमी के दिन रामनवमी भी होती है, राम जी का जन्म होता है। जो भी लोग व्रत रखते हैं नौ दिन, वो दसवीं को पारण करेंगे। इस बार किसी भी तिथि का क्षय नहीं हो रहा है। नौ दिन माता का पूजन करने से असीम लाभ की प्राप्ति होती है।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।